हेलो एवरीवन, आपका B.ED SECOND YEAR का जो PAPER -2 है असेसमेंट फॉर लर्निंग, उसका जो मॉडल आया है उसमें कुछ आंसर्स गलत हैं, उनको अभी हम चेक कर लेते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है कि जब एक बावर्ची खाना पकाते समय खाने को चबाता है तो वह के समान है। जब भी, अ, कोई बावर्ची खाना पकाएगा और खाते समय जब वो खाना चबा रहा है तो वो टेस्ट करके ये देख रहा है कि खाना सही से बन रहा है या नहीं, ठीक है। तो इसके लिए जो सही आंसर है वो है सीखने के लिए आकलन, ठीक है। इसका जो आंसर है वो है सीखने के लिए आकलन। अब देखिए, सीखने के लिए आकलन या अधिगम के लिए आकलन एक ही बात है। इसको हम रचनात्मक आकलन कहते हैं या फॉर्मेटिव असेसमेंट कहते हैं, ठीक है। तो टीचिंग और लर्निंग के दौरान स्टूडेंट की प्रोग्रेस की निगरानी करना और उनके सीखने की ज़रूरतों के बारे में पता करके सही स्ट्रेटजी से पढ़ाना, ये किसके अंदर आता है? फॉर्मेटिव असेसमेंट, ठीक है। रचनात्मक आकलन जो होता है वो टीचर क्या है, पढ़ाते समय बच्चों से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, उनका छोटा मोटा टेस्ट ले लिया तो उससे ये पता चलता रहता है कि बच्चे किस प्रकार से सीख रहे हैं, उनको कितना समझ में आ रहा है और कैसे उनको और आगे हमको पढ़ाना है ताकि उनको और अच्छे से समझ में आए। तो जैसे आपका ये क्वेश्चन था कि बावर्ची जो है वो खाना पकाते समय खाने को चबाता है, तो वो क्या है? जब वो खाना पकाते समय खाने को चबाता है, इसका मतलब वो खाना टेस्ट किसके लिए कर रहा है? ताकि खाना अच्छे से बने, उसमें कोई कमी ना रहे। इसीलिए आपका जो आंसर है वो है सीखने के लिए आकलन, ठीक है। इसके बाद है आपका अधिगम का आकलन। अधिगम का आकलन यानी कि सीखने का आकलन, ठीक है। इसको योगात्मक आकलन बोलते हैं या समेटिव असेसमेंट होता है। इसको कब करते हैं? जब ये स्टूडेंट की ईयरली या सेमेस्टर के अंत में उसकी उपलब्धि को जानना होता है, ठीक है। जो ईयरली एग्जाम होते हैं, सेमेस्टर एग्जाम होते हैं, इनको हम समेटिव असेसमेंट कहते हैं। इसके बाद जो अधिगम के रूप में आकलन है वो होता है सेल्फ असेसमेंट, यानी कि जब भी हम कोई स्किल सीख रहे होते हैं तो हम सेल्फ एनालाइज करते हैं कि हमें कैसे अ, अच्छे से समझ में आ रहा है या नहीं, ठीक है। तो जब ये हम खुद का आकलन स्वयं ही करते हैं तो उसको कहते हैं अधिगम के रूप में आकलन। क्वेश्चन है आपका कि कक्षा नायक उपदेशक यानी कि टीचर द्वारा प्रयुक्त मूल्यांकन का प्रकार जो अनुदेशन के समय सीखने के विकास में, अनुदेशन यानी कि जब वो इंस्ट्रक्शन दे रहा होता है यानी कि पढ़ा रहा होता है तब वो मूल्यांकन करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम फॉर्मेटिव मूल्यांकन कहते हैं। अभी हमने सीखा, ठीक है, फॉर्मेटिव मूल्यांकन।
फिर है कि जब किसी परीक्षा के बार बार अंकन करने पर कोई अंतर नहीं आता है तो वह परीक्षा कहलाती है। जब किसी परीक्षा के बार बार अंकन करने पर जब उसमें कोई अंतर नहीं आता है, बार बार सेम नंबर ही आते हैं, तो उसको हम विश्वसनीय कहते हैं। वो परीक्षण विश्वसनीय होता है, ठीक है। इसका आंसर है विश्वसनीय। अब देखिए, अच्छे आकलन या उपलब्धि परीक्षण की विशेषताएँ होती हैं कुछ। पहली है ये वस्तुनिष्ठता यानी कि ऑब्जेक्टिविटी। ये क्या होती है कि किसी भी परीक्षण की वस्तुनिष्ठता के लिए दो बातें ज़रूरी होती हैं। पहली कि इस प्रकार के प्रश्न सिलेक्ट किए जाएं जिनका केवल एक ही उत्तर पॉसिबल हो, ठीक है। और दूसरा, स्टूडेंट की कॉपी चेक करते समय परीक्षक का पक्षपाती ना होना। तो कोई भी परीक्षण वस्तुनिष्ठ है यानी कि ऑब्जेक्टिविटी है उसके अंदर, तो वो कैसे पता लगेगा? वो दो बातों से पता लगता है कि इस तरीके के क्वेश्चन हो कि उसका केवल एक ही उत्तर पॉसिबल हो, ठीक है। और दूसरा, स्टूडेंट की जो भी कॉपी चेक करता है परीक्षक, वो पक्षपात ना कर। इसीलिए जितने भी कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं हमारे बड़े लेवल पर जो एग्जाम्स होते हैं उसमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस रखे जाते हैं। क्यों रखे जाते हैं? क्योंकि एक तो इनमें एक ही उत्तर पॉसिबल होता है, दूसरा इसमें न जो परीक्षक जो होता है वो पक्षपात नहीं कर पाता, ठीक है। पहले से ही आंसर की सिलेक्ट की रखी होती है। तो इस प्रकार का जो परीक्षण है जिसमें ये दोनों ही बातें मिलती हैं, वो आपका परीक्षण कैसा हो जाएगा? वस्तुनिष्ठ, यानी कि ऑब्जेक्टिविटी उसमें आ जाएगी। इसके बाद दूसरी विशेषता है विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। ये क्या होती है कि विश्वसनीयता का मतलब एक्यूरेसी और कंसिस्टेंसी से होता है। जब परीक्षण को बार बार जांचा जाए और हर बार समान अंक आए तो वह परीक्षण विश्वसनीय हो जाता है। यानी कि कोई भी परीक्षण है उसको हम बार बार चेक करें और हर बार जो है नंबरों में कोई बदलाव ना हो, हर बार वो समान अंक ही आए, भले ही हम परीक्षक चेंज कर दें फिर भी जब वो दूसरा परीक्षक भी कॉपी चेक करे तो भी समान अंक आए, तो उसको हम कहते हैं ये परीक्षण विश्वसनीय है, ठीक है, रिलायबल है। उसके बाद होता है वैधता। वैधता क्या होती है कि परीक्षण की वैधता से मतलब है कि परीक्षण द्वारा वही मापा जाए जिसके लिए परीक्षण को तैयार किया गया है, है ना। परीक्षण की वैधता के लिए परीक्षण का विश्वसनीय होना जरूरी है, लेकिन विश्वसनीयता के लिए परीक्षण का वैध होना जरूरी नहीं है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, कभी-कभी पूछ भी लिया जाता है। अब देखिए वैलिडिटी हम कैसे पता करेंगे। मान लीजिए जैसे कि हमें पायलट का चयन करना है, ठीक है, तो हम इस तरीके का टेस्ट रखेंगे ना जिससे कि हम अच्छे से अच्छा पायलट को चुनाव कर सकें, ठीक है। तो उनसे उसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनसे मैथ और साइंस रीजनिंग इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, है ना।
तो जो कोई भी पायलट बनने के लिए टेस्ट दे रहा होगा, उससे ये सवाल नहीं पूछा जाएगा कि खाना कैसे बनाया जाए। उसे वही पूछा जाएगा जो एक पायलट बनने के लिए ज़रूरी सवाल है। तो वैधता का मतलब वही होता है कि ऐसा टेस्ट जो वही जाँच करे जिसके लिए वो तैयार किया जा रहा है तो वो टेस्ट वैलिड कहलाता है, ठीक है? और फिर ये जो पॉइंट है कि परीक्षण की वैधता के लिए परीक्षण का विश्वसनीय होना ज़रूरी है, लेकिन विश्वसनीयता के लिए परीक्षण का वैध होना ज़रूरी नहीं है। दोनों अलग अलग चीज़ें कैसे? यानी कि विश्वसनीयता जो है वो वैधता पर डिपेंड नहीं करती, लेकिन किसी परीक्षण की वैधता विश्वसनीयता पर डिपेंड ज़रूर करती है। अब मान लीजिए थर्मामीटर है, थर्मामीटर किस काम में आता है? टेम्परेचर नापने के काम में आता है, ठीक है। अगर थर्मामीटर टेम्परेचर नापने में आता है, मान लीजिए मेरे पास एक थर्मामीटर है, मैं कैसे पता करूँगी कि ये रिलायबल है? वो ऐसे पता होगा कि बार बार मैं किसी, मान लीजिए पानी का मैं टेम्परेचर चेक कर रही हूँ, बार बार वही सेम टेम्परेचर आ रहा है, यानी कि ये जो थर्मामीटर जो है ये जिसके लिए ये तैयार किया गया है बार बार वही मुझको रिजल्ट दे रहा है, इसका मतलब ये विश्वसनीय है, ठीक है। और मैं टेम्परेचर नाप रही हूँ, ये टेम्परेचर नापने के लिए ये तैयार किया गया है, यानी कि ये वैलिड भी है, टेम्परेचर नापने के लिए वैलिड है। और मान लीजिए मैं ये कोशिश करूँ कि मैं थर्मामीटर से जो है मैं किसी की लेंथ नापने की कोशिश करूँ तो वो तो नहीं होगा, है ना, उसके लिए ये वैलिड नहीं है। तो वैलिडिटी जो है वो विश्वसनीयता पर रिलायबल करती है, लेकिन जो विश्वसनीयता है यानी कि जो रिलायबिलिटी है वो वैलिडिटी पर वैलिडिटी पर डिपेंड नहीं करती। तो दोनों में ये अंतर हो। फिर उसके बाद है आपका व्यापकता, कि परीक्षण इस प्रकार का होना चाहिए जो सिलेबस के अधिक से अधिक तथ्यों या बिंदुओं का परीक्षण कर सके और उन उद्देश्यों की पूर्ति कर सके जिन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सिलेबस का चुनाव किया गया था। अब मान लीजिए आपके जैसे सिलेबस में चार पाँच यूनिट है आपके में, ठीक है, तो जो एग्ज़ाम जो होना चाहिए, जो टेस्ट होना चाहिए वो इस प्रकार का होना चाहिए कि वो पाँचों यूनिट में से इस इस तरीके से तैयार करे टेस्ट कि वो पाँचों यूनिट में से क्वेश्चंस को समेटे, ठीक है। और दूसरा जो पॉइंट है कि ये उन उद्देश्यों की पूर्ति कर सके जिन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सिलेबस का चुनाव किया गया था, यानी कि जो बच्चे को सिखाने के लिए जो सिलेबस तैयार किया गया, जिन उद्देश्य के लिए वो सिलेबस तैयार किया गया है, तो टेस्ट भी ऐसा होना चाहिए कि बच्चे अच्छे से अच्छे उसको सीख पाएँ, उससे कुछ हासिल कर पाएँ, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रमुख दोष है। जो एमसीक्यू टाइप जो क्वेश्चंस होते हैं उनका जो सबसे अधिक दोष होता है वो होता है अनुमान लगा देना, तुक्का लगाना, ठीक है। इसका जो आंसर है वो है अनुमान।
फिर है कि निम्न में से कौन सी अच्छे परीक्षण की विशेषता नहीं है, वो है व्यक्तिनिष्ठता। कोई भी परीक्षण व्यक्तिनिष्ठ नहीं हो सकता। वैधता होती है, व्यापकता होती है, हमने अभी पढ़ी। मितव्ययता का मतलब ये है, मितव्ययता या व्यवहारिकता, प्रैक्टिकल, कि वो टेस्ट कितना प्रैक्टिकल है, यानी कि समय के हिसाब से भी और पैसों खर्च के हिसाब से भी, दोनों ही तरीके से वो कितना व्यवहारिक है या मितव्ययी है, ठीक है। कम से कम समय में, कम से कम टाइम में अच्छे से अच्छा परीक्षण तैयार हो, उसका मतलब मितव्ययता से, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है व्यक्तिनिष्ठता। अब देखिए अच्छे परीक्षण की कौन कौन सी विशेषताएं होती हैं, चार में हमने अभी पढ़ी, उसमें से क्या वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता, विभेदकारिता। विभेदकारिता का मतलब होता है कि ऐसा परीक्षण जो कमज़ोर बच्चे और जो पढ़ने में अच्छे हैं उन बच्चों को अलग-अलग अच्छे से डिवाइड कर पाए, उसको कहते हैं विभेदकारिता, ठीक है। व्यापकता पढ़ी हमने, व्यवहारिकता या मितव्ययता अभी हमने पढ़ी। मानक जो मानक जो होते हैं अलग, जैसे ग्रेड सिस्टम है हमारा, ठीक है, और जो आयु वगैरह है, परसेंटाइल वगैरह होते हैं, ये सारे नॉर्म्स के अंदर आते हैं। स्पष्टता, ठीक है, जो टेस्ट जो होता है, टेस्ट जो होना चाहिए, टेस्ट में जो प्रश्न होने चाहिए वो स्पष्ट होने चाहिए, ठीक है, क्लियर होने चाहिए, मतलब जो प्रश्न जो कह रहा है वो अच्छी तरीके से समझ में आना चाहिए, उसको कहते हैं स्पष्टता। बात है कि किसने उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप दिया, वो थे मेगर। इसका जो सही आंसर है वो है मेगर। फिर ये क्वेश्चन है कि बुद्धि वह शक्ति है जो हमको समस्याओं का समाधान करने और उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्षमता देती है। इसमें जो आंसर जो दिया है सी, जो लिखा है क्रोनबेक, क्रोनबेक नहीं है यहाँ, ठीक है। ये जो डेफिनेशन जो बुद्धि की दी है वो आपकी रायबर्न ने दी है। किसने दी है? रायबर्न ने, ठीक है। क्रोनबेक ने ये नहीं दी है, बल्कि किसने दी है? रायबर्न ने दी है। अब विस किस बुद्धि परीक्षण से संबंधित है? आंसर आपका सही है वेस्लर बुद्धि परीक्षण। लेकिन जिसका देखिए ये होता क्या है, इसका जो फुल फॉर्म है वो है Wechsler intelligence scale for children, ठीक है। Is an individually administered intelligence test for children between the ages of six and sixteen, ठीक है। ये छः से सोलह साल के बच्चों के लिए टेस्ट होता है। कैसा? इंडिविजुअल, मतलब समूह में नहीं होता, व्यक्तिगत रूप से ये टेस्ट होता है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Wechsler intelligence scale for children. इसके बाद ये क्वेश्चन है कि अंतर्मुखी व्यक्तित्व की कौन सी विशेषता नहीं होती है? वो है कि इन्हें बाह्य जगत की वस्तुओं से अत्यधिक प्रेम होता है। जो अंतर्मुखी व्यक्ति होते हैं, जो बच जो बच्चे या लोग कम बात करना पसंद करते हैं, उनकी ये विशेषता नहीं होती कि इन्हें बाह्य जगत की वस्तुओं से ज़्यादा प्रेम नहीं होता है, ठीक है। डी जो है इसका सही आंसर है। ये व्यवहार कुशल नहीं होते, बिल्कुल नहीं होते, ये कम बोलना पसंद करते हैं, ये सस्ती लोकप्रियता के इच्छुक भी नहीं होते, ये एकाकी होते हैं, यानी कि ये जो है वो अकेले रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है वो है डी। प्रासंगिक टंकण बोधी परीक्षण का निर्माण किसने किया था? मॉर्गन और मोरे ने किया था, आंसर सही है। लेकिन ये होता क्या है, इसको टी ए टी टेट भी बोलते हैं, थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट, ठीक है। इसको दूसरा जो नाम है इसका कथानक बोध परीक्षण, चित्रखानी बोध परीक्षण या प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। इसमें कुछ कार्ड्स दिए जाते हैं जो कि जो किसी व्यक्ति की पर्सनालिटी को चेक करने के लिए ये यूज में लाया जाता है। फिर है कि यदि किसी परीक्षण में कोई व्यक्ति अनेक परीक्षाओं द्वारा कॉपी जांचने के बाद समान अंक पाता है तो वह परीक्षण है, या परीक्षा नहीं होगा या परीक्षक होगा, ठीक है। यदि किसी परीक्षण में कोई व्यक्ति अनेक परीक्षकों द्वारा कॉपी जांचने के बाद समान अंक पाता है तो वह परीक्षण कैसा होता है? वो विश्वसनीय होता है। कैसा होता है? विश्वसनीय होता है। बार बार समान अंक आ रहे हैं, ठीक है, बार बार चेक करने के बाद भी समान अंक आ रहे हैं तो वो कैसा होता है? वो विश्वसनीय होता है। वैलिड कब होता है? जब वो परीक्षण वही चेक करे जिसके लिए वो तैयार किया गया है, ठीक है, वो होती है वैध वैधता। लेकिन विश्वसनीयता से मतलब ये होता है कि कोई परीक्षण इस तरीके का है कि बार बार कोई भी चेक करे आके बार बार समान अंक आ रहे हैं, वो विश्वसनीय है। इसके बाद है कि अच्छे परीक्षण की कौन सी विशेषता नहीं है, वो है आत्मनिष्ठता, ठीक है, सी आत्मनिष्ठता। बाकी वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, उपयोगिता जो है परीक्षण की विशेषताएं होती हैं। विश्वसनीयता गुण होता है, विश्वसनीयता गुण परीक्षण का होता है, किसका होता है? परीक्षण का। फिर है कि सांख्यिकी प्रश्नों के संग्रह, उनके विश्लेषण तथा निष्कर्ष निकालने का विज्ञान है। ये जो डेफिनेशन है वो कैंडल और बकलैंड इन दोनों ने मिलकर दी है, ठीक है। अगर ऑप्शन में बकलैंड आए अकेला या दोनों आए तो उसके लिए कंफ्यूजन जो है किसी किसी को कंफ्यूजन हो जाता है, तो उसके लिए कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। ये दोनों नहीं दिया है तो हो सकता है आपको केवल बकलैंड लिखा मिले या हो सकता है दोनों ही लिखे मिले, तो उसके लिए क्वेश्चन है हमारा कि सांख्यिकी की कौन सी सीमा नहीं मानी जाती है, वो है कि सांख्यिकी पूर्णतः शुद्ध होती है, ठीक है। सांख्यिकी जो है वो पूरी तरीके से शुद्ध नहीं होती है, बल्कि सांख्यिकी में क्या होता है, कैलकुलेशन की जाती है और अनुमान लगाया जाता है, दोनों ही काम होते हैं। ये पूरी तरीके से शुद्ध नहीं होती और हर जगह इसका डेटा फिक्स भी, मतलब हर जगह इसका जो डेटा जो है वो काम भी नहीं करता है, ठीक है। अलग-अलग जगह पर इसका डेटा काम भी नहीं करता है, इसीलिए सांख्यिकी पूरी तरीके से शुद्ध नहीं होती है। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संबंध सही है, ठीक है। G M is equal to under root A M cross H M, या आप इसको भी बोल सकते हैं G M square is equal to A M cross H M, यानी कि geometric mean is equal to arithmetic mean cross harmonic mean.
एनएसएसओ का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन। ठीक है, नाम इसका सही दिया है, लेकिन अब देखिए पहले इसको बोला जाता था कि राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन, अब इसको क्या बोला जाता है? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन अगर आता है तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन आ सकता है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। ठीक है, ये किसके अधीन काम करता है? ये भारत सरकार के सांख्यिकी मंत्रालय के अधीन एक संगठन है। ठीक है, और ये इसका काम क्या है कि ये भारत का सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण करने वाला सबसे बड़ा संगठन है, यानी कि लोगों की आय, उनका स्वास्थ्य, रोजगार, ठीक है, इन सब का ये सर्वे करता है। ठीक है, ये जो क्वेश्चन थे ये आपके PAPER -2 के थे। आगे PAPER 3 और PAPER 4 5 के जो आपके जो मॉडल में क्वेश्चन हैं उनको चेक करके मैं आपको वीडियो बना के देती हूँ। ठीक है, धन्यवाद।